हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में आपका स्वागत है। अगर आप मुंबई, दिल्ली जैसे बड़े शहरों में रहते हैं जहां पे डॉक्टरों की फीस, मेडिसिन और डायग्नोस्टिक टेस्ट काफ़ी महंगे हैं, अगर आपका जवाब हाँ है तो ये वीडियो आपके लिए है, इसे ध्यान से पूरा जरूर देखें। तो मैं आपको इस वीडियो में health insurance में OPD पॉलिसी क्या होती है उसका डिटेल में रिव्यू यहाँ पे देने वाला हूँ। तो सबसे पहले हम समझेंगे कि OPD पॉलिसी क्या होती है, सेकंड किसे ये पॉलिसी लेनी चाहिए, थर्ड इस पॉलिसी में क्या-क्या चीज़ें कवर की जाती है, और फोर्थ हम समझेंगे कि इस OPD पॉलिसी में आप कितने टाइप के डॉक्टरों के पास जाके ट्रीटमेंट ले सकते हैं, एंड लास्ट ये जो पॉलिसी है ओपीडी ये काम कैसे करती है। अगर आप ये वीडियो देख रहे हैं तो आप अपने परिवार के प्रति एक जिम्मेदार व समझदार व्यक्ति है। तो आइए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले ये health insurance में OPD पॉलिसी क्या होती है? तो ओपीडी का मतलब होता है out patient day care policy. इस पॉलिसी में आपको हॉस्पिटल में एडमिट होने की जरूरत नहीं होती। आप नॉर्मल सर्दी खांसी, fever, body pain, viral, dengue, malaria, accidental आदि के लिए जब डॉक्टर के पास में जाते हैं तो doctor consultation fees, medicine, diagnostic test जैसे blood test, sonography, CT scan, MRI, Ayurvedic treatment और फिजियोथेरेपी जैसे ट्रीटमेंट इस पॉलिसी में कवर किए जाते हैं। अब ये पॉलिसी किसे लेनी चाहिए? तो आप अगर मुंबई, दिल्ली जैसे बड़े शहरों में रहते हैं और किसी न किसी कारण से डॉक्टर के पास में आपको या आपके परिवार के लोगों को जाना ही पड़ता है, जहां पे डॉक्टरों की फीस 500 रुपीज से लेके 2000 रुपीज तक के होती है, इसमें मेडिसिन का खर्चा होता है, डायग्नोस्टिक टेस्ट होते हैं आदि खर्चे इस पॉलिसी में कवर किए जाते हैं। तो आप अगर एक मेट्रो सिटी में रहते हैं जहां नेटवर्क क्लिनिक अवेलेबल है तो आप वहां पे ये पॉलिसी जरूर लीजिए, क्योंकि इस पॉलिसी का जो प्रीमियम है काफ़ी कम होता है, जिसमें आप पच्चीस हज़ार से लेके एक लाख तक का जो मेडिकल का जो खर्चा है आप यहाँ पे कवर कर सकते हैं। अब ये पॉलिसी काम कैसे करती है, तो सबसे पहले आपको star health application play store से डाउनलोड कर लेना है। ऐप ओपन करना है। इस टाइप से स्टार हेल्थ एप्लीकेशन ओपन हो जाएगा और यहाँ पे आपको दिखाई देगा माय वेलनेस का ऑप्शन, या फिर आपको डॉक्टर कंसल्टेशन का ऑप्शन दिखाई देगा। सर्विस में जाइए, वहां पे दिखाई देगा आपको डॉक्टर कंसल्टेशन, उस पर क्लिक कीजिए। थोड़ा नीचे स्क्रॉल कीजिए और यहाँ पे आपको दिखाई देगा फोर्थ नंबर पे आउट पेशेंट कंसल्टेशन, इस पे क्लिक कीजिए। आपको इस टाइप से पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पे select policy number and policy name, star out patient care insurance policy, इस टाइप से यहाँ पे आपको डिटेल आ जाएगा पॉलिसी का। तो नीचे में कंटिन्यू लिखा है तो कंटिन्यू पे आपको क्लिक कर देना है।
उसके बाद में दिया है बुक क्लिनिक अपॉइंटमेंट, तो यहाँ पे आपको क्लिक कर लेना है कि आपको यहाँ पे डॉक्टर फाइंड आउट करना है कि आपके नियर बाय में डॉक्टर अवेलेबल कौन-कौन से हैं, ठीक है। थोड़ा नीचे स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पे कंटिन्यू आ जाएगा। उसके बाद में ये जो पॉलिसी में जितने लोग कवर है, जो इंश्योर्ड पर्सन है, तो जैसे मेरे पॉलिसी में यहाँ पे तीन लोग कवर है, तो जैसे मुझे डॉक्टर के पास में जाना है तो मैं अपने नाम के सामने जो यहाँ पे जो सर्कल बना है उस पर क्लिक कर दूंगा, ठीक है। अभी मुझे डॉक्टर के पास में जाना है तो यहाँ पे किस डॉक्टर के पास में जाना है, कितने डॉक्टर यहाँ पे अवेलेबल है, कितने टाइप के, तो जैसे यहाँ पे जनरल फिजिशियन अवेलेबल है, डर्मेटोलॉजिस्ट अवेलेबल है, गायनोलॉजिस्ट है, सेक्सोलॉजिस्ट है, कार्डियोलॉजिस्ट है, पीडियाट्रिशियन है, डायबिटोलॉजिस्ट है, एंडोक्रिनोलॉजिस्ट है, ईएनटी है, गैस्ट्रोलॉजिस्ट है, ऑन्कोलॉजिस्ट है, नेफ्रोलॉजिस्ट है, न्यूरोलॉजिस्ट है, काफ़ी सारे डॉक्टर यहाँ पे अवेलेबल है, साइकेट्रिस्ट है, उसके बाद में यूरोलॉजिस्ट है, आयुर्वेदिक ट्रीटमेंट अवेलेबल है, जनरल सर्जन है, न्यूरो सर्जन है, तो काफ़ी सारे जो डॉक्टर है मोस्ट ऑफ सारे कैटेगरी यहाँ पे अवेलेबल किया गया है। अब जैसे मुझे एक कार्डियोलॉजिस्ट के पास में जाना है तो मैं कार्डियोलॉजिस्ट पे क्लिक कर दूंगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मेरे नियर बाय में जो डॉक्टर है आपको दिखाई दे रहे हैं यहाँ पे स्क्रीन पे, और इनकी फीस देखिए बारह सौ रुपये फीस है रियान डिसोजा की। उसके बाद में डॉक्टर सैनाथ हेगड़े की जो फीस है पंद्रह सौ रुपये है, योगेश शुक्ला की जो फीस है यहाँ पे दो हज़ार है। तो काफ़ी अगर आप मेट्रो सिटी में रह रहे हैं तो वहाँ पे डॉक्टर की फीस काफ़ी ज़्यादा होती है। जैसे मुझे किसी एक डॉक्टर के पास में जाना है, जैसे मुझे योगेश शुक्ला के पास में जाना है, तो मैं क्या करूँगा, बुक अपॉइंटमेंट कर दूंगा। ओके, तो इस टाइप से पेज ओपन हो जाएगा। जैसे मुझे वेडनेसडे इलेवन सितंबर, ठीक है, तो मुझे क्या करना है, जैसे मुझे कल दिखाना रहेगा, ओके, तो ट्वेल्व सितंबर, ओके, यहाँ पे मॉर्निंग और आफ्टरनून दोनों टाइमिंग यहाँ पे दिया जाएगा, मॉर्निंग और आफ्टरनून। तो जिस भी टाइम पे आपको जाना रहेगा वो क्लिक कर लेना है आपको। तो जैसे मॉर्निंग में देखेंगे हम लोग ten A M to ten fifteen A M, okay, तो इस पे क्लिक कर देते हैं। उसके बाद में आपको क्या करना है, नेक्स्ट करना है। तो यहाँ पे डिटेल में आ जाएगा कि डॉक्टर का नाम, डॉक्टर की फीस, अब paid by Star Health, Star Health यहाँ पे कितना पेड कर रहा है डॉक्टर योगेश शुक्ला को, तो टू थाउजेंड रुपीज यहाँ पे पे कर रहा है। टोटल अमाउंट क्या हो गया यहाँ पे जीरो, यानी यहाँ पे डॉक्टर के पास में जाने के लिए हमें कोई भी पैसे नहीं पे करना है और डायरेक्ट क्या करना है आपको पे एंड कंफर्म कर देना है। तो इस टाइप से आपको डॉक्टर कंसल्टेशन के लिए अवेलेबल कराया जाएगा। देन उसके बाद में क्या होगा कि डॉक्टर जो प्रिस्क्राइब करेंगे आपको मेडिसिन, तो उसे क्या करना रहेगा आपको, यहाँ पे एक ऑप्शन रहेगा आपको लैब टेस्ट। अगर डॉक्टर ने प्रिस्क्रिप्शन में आपको कोई अगर डायग्नोस्टिक टेस्ट बताया है, जैसे सोनोग्राफी, सीटी स्कैन, एमआरआई या ब्लड टेस्ट बताया है, तो जो डॉक्टर प्रिस्क्रिप्शन है इस पे आपको जाके अपलोड कर देना है। सेकंड, अगर मेडिसिन लिखी गई है तो आपको मेडिसिन पे क्लिक कर देना है और जो डॉक्टर ने प्रिस्क्रिप्शन यहाँ पे दिया है वहाँ पे सिंपली जाके आपको क्या कर लेना है, अपलोड कर देना है। विद इन वन आवर के अंदर आपको ये डिजिटलाइज करके आपको जो मेडिसिन है मिनिमम फोर टू एटीन आवर्स के अंदर में मेडिसिन आपको घर पे पहुंचा दी जाएगी। एक फैसिलिटी यहाँ पे ये भी है, डायरेक्ट अपने नियर बाय स्टोर पे जाके वहाँ पे मेडिसिन कलेक्ट कर सकते हैं। तो दोस्तों ये पॉलिसी काफ़ी अच्छी है। इसमें आपका doctor consultation fees, medicine, diagnostics और फिजियोथेरेपिस्ट और आयुर्वेदिक जैसे ट्रीटमेंट को कवर किया जाता है। दोस्तों इस पॉलिसी रिगार्डिंग और भी डिटेल में इंफॉर्मेशन चाहिए तो नीचे दिए गए नंबर पे कॉल करके आप डायरेक्ट कॉल करके मुझसे बात आप कर सकते हैं। तो ओके दोस्तों, मिलते हैं हम लोग ऐसे ही यूजफुल वीडियो के साथ में। Okay, thank you.